नई निर्यात नीति और 2022-23 विपणन वर्ष के लिए कोटा के बारे में पूछे जाने पर खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने कहा है कि केंद्र सरकार अक्टूबर से शुरू होने वाले अगले विपणन वर्ष के लिए चीनी के निर्यात कोटे की घोषणा जल्द ही करेगी। उन्होंने फिलहाल चीनी निर्यात की मात्रा का कोई भी खुलासा नहीं किया है, लेकिन ये कहा है कि विपणन वर्ष अक्टूबर-सितंबर के लिए निर्यात की अनुमति दी जाएगी। दरअसल मई में सरकार ने 10 मिलियन टन से अधिक चीनी के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया, लेकिन बाद में 2021-22 के विपणन वर्ष के लिए कुल 11.2 मिलियन टन को लेकर 12 लाख टन शिपमेंट की अनुमति दी। भारत का चीनी निर्यात 2020-21 के विपणन वर्ष में 7 मिलियन टन तो जबकि 2019-20 में 5.9 मिलियन टन और 2018-19 में 3.8 मिलियन टन रहा। इस्मा का की माने तो 2022-23 के लिए चीनी के डाइवर्जन के बाद चीनी का उत्पादन 35.5 मिलियन टन होने का अनुमान है, जबकि घरेलू मांग साढ़े सत्ताईस मिलियन टन है। वहीं विपणन वर्ष 2022-23 में 80 लाख टन चीनी का निर्यात किया जा सकता है, ऐसा इस्मा का कहना है। लेकिन सरकार से जल्द से जल्द निर्यात कोटा और समग्र नीति की घोषणा करने का इस्मा ने आग्रह किया है। वहीं भारत के लिए निर्यात विंडो मार्च तक ही है, जिसके बाद ब्राजील की चीनी वैश्विक बाजार में आ जाएगी। ऐसे में इस्मा ने कहा है कि प्रारंभिक अनुमान के अनुसार शुद्ध चीनी उत्पादन एथेनॉल के उत्पादन के लिए चीनी के डाइवर्जन पर विचार किए बिना 2022-23 में मौजूदा विपणन वर्ष में उनतालीस दशमलव चार मिलियन टन से बढ़कर लगभग 40 मिलियन टन होने की उम्मीद है। हालाँकि 2022-23 विपणन वर्ष में साढ़े चार मिलियन टन चीनी एथेनॉल के लिए डाइवर्ट होने की उम्मीद है, जबकि मौजूदा विपणन वर्ष में 35 लाख टन चीनी डाइवर्ट हो सकती है। इस्मा के अनुसार अधिशेष चीनी के निर्यात से घरेलू चीनी की कीमतों को बनाए रखने में मदद मिलेगी, जिससे मिलों की तरलता की स्थिति को बढ़ावा मिलेगा, जिससे वे गन्ना किसानों को समय पर भुगतान कर सकेंगे। Bureau report, market times TV.